जैसे कि आपको अल्रीडे पता है कि breastfeeding बच्चों के लिए सबसे जादा important रहता है इसलिए सारे ही doctors बोलते हैं कि at least 6 months तक आपको अपने बच्चों को सिर्फ breastfeed ही देना चाहिए In fact, WHO भी यह recommend करता है कि जब तक आपका baby चाहे तब तक आपको उनको breastfeed ही देना चाहिए But as a mother, I know कि breastfeeding के इस beautiful journey में हमें बहुत सारे challenges को भी face करना पड़ता है जिसके वज़े से हम हमारे बच्चों को breastfeed नहीं दे पाते हैं जैसे कि breast engagement हो गया, low breast milk supply हो गया या फिर हम बच्चे के पास नहीं है, हम work कर रहे हैं, हम travel कर रहे हैं तो बहुत सारे ऐसे situation हो जाते हैं जिसमें हम चाहते हुए भी बच्चों को अपना breast milk नहीं दे पाते हैं और हमें किसी और milk का इस्तमाल करना पड़ता है But बहुत सारे mothers को ये नहीं पता है कि आप अपने breast milk को pump करके भी अपने बच्चों को पिला सकते हैं एक सही breast pump का इस्तमाल करके और इसलिए आज के इस वीडियो में मैं आपके सारे डिस्कुस करने वाली हूँ लव लैप मेलोडी वेरिबल एलेक्टिक breast pump के बार में जिसको mothers and baby को ध्यान में रखते हुए specially designed किया गया है जिसका इस्तमाल करके आप अपनी milk को बहुत ही आसानी से pump कर सकते हैं and बहुत ही efficiently pump कर सकते हैं अब यह pump क्या है और इसका किस तरीके से इस्तमाल किया जाता है आईए जाते हैं इस pump का जो मुझे best part लगा कि यह एक electric breast pump है मतलब fully automatic है आपको कोई भी महनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी यह electric breast pump अपना काम automatically जो है वो करता है इस pump के साथ आपको मिलता है one silicon shield, one linker, one silicon diaphragm, one pump motor, one type C cable, one valve, one milk collector, two complimentary breast pack, one travel friendly pouch इस pump को attach करना भी उतना ही जादा आसान है अटाश करने के लिए पहले आप silicon diaphragm को linkin के साथ attach कर देजे फिर आप valve को नीचे की तरफ से attach कर देजे फिर आप linker को milk collector के साथ attach कर देजे जिस तरीके से मैंने आपको वीडियो में दिखाया है ध्यान रखीगा यह अच्छी तरीक के साथ attach कर देजे और दोनों groove align कर देजे फिर आप pump motor को milk collector के साथ attach कर देजे और इस तरीके से type c cable को लगा दीजे और इस तरीके से आपका pump ready हो जाता है इसका इस्तमाल करना भी उतना ही ज्यादा आसान है इस्तमाल करने के लिए आपको यह silicon steel जो है वो upright position में अपने breast के अं अपना comfortable position लेकर के आप pumping जो है वो start कर सकते हैं. Pumping over हो जाने के बाद आप इसके power button को फिर से off कर देजे, collect किये गए milk को किसी feeding bottle में निकाल देजे, उसके बाद आप उस milk को अपने बच्चें को directly भी feed करा सकते हैं या फिर future के लिए भी store कर सकते हैं और इस तरीके से बहुत आ काम भी बहुत आसानी से कर सकते हैं. इसमें आपको LED screen and four rubberized button मिलते हैं जिसके बज़े से इसका इस्तमाल करना काफी आसान हो जाता है और इसके front में आपको silicon massage cushion भी मिलता है जिसका size absolutely perfect है जो कि किसी में breast size में बहुत ही आसानी से fit हो जाता है जो कि skin के लिए काफी gentle भी है और mothers को एक बहुती pleasant pumping experience जो है वो मिलता है. Another best part मुझे इसमें लगा कि इसमें आपको smart memory को option भी मिलता है मतलब last you say setting जो है वो इसमें store हो जाता है और आपको फिर से setting change करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है. अन बस इतना ही नहीं इसको adjust करने के लिए आपको अलग से एक adjustable straps भी मिल करते हैं. And most important part इस pump में आपको four different modes भी मिलते हैं जिसको आप अपने requirement के हिसाब से आसानी से adjust कर सकते हैं. Number one lactation mode जो की milk flow को start करने में help करते हैं. Number two pulse mode जो की milk flow को बहतर करने में help करते हैं. Number three massage mode जो की आपके breast को stimulate करने में help करते हैं. And number four deep expression mode जिसके वज़े से आप आसानी से milk को express कर पाते हैं. बस इतना ही नहीं इन चारो ही modes में आपको nine different intensity levels भी मिलते हैं जिसको आप अपने requirement के हिसाब से अपने comfort के हिसाब से आसानी से adjust भी कर सकते हैं. ये काफी compact design, lightweight portable device है. And आप दिये गए travel friendly pouch में इसको डाल करके कहीं पे भी आसानी से carry कर सकते हैं. इसमें आपको total 180 ml की capacity मिलती है, जो कि काफी अच्छी quantity है. And इसके material के अगर हम बात करें तो इसको food create silicon material से बनाया गया है, जो कि mothers and baby दोनों के लिए ही absolutely safe होते हैं. And ये काफी durable भी है, मतलब आप इसको multiple time use कर सकते हैं. And another best part मुझे इसमें लगा कि इसमें आपको anti-backflow mechanism मिलता है. मतलब इसको इ काफी efficiently अपने milk को express कर सकते हैं. And बच्चों के लिए आपको काफी अच्छा milk supply मिलता है. इससे आपको कोई pain, irritation, discomfort नहीं होता है. In fact, आपको एक काफी pleasant pumping experience मिलता है. इसमें आपको one year की warranty भी मिलती है. And इसके सारही parts को except electrical unit, आप clean and sterilize भी कर सकते हैं. मतलब आपके लिए और hygiene भी यहाँ पर बने रहती है. यह एक dual power source device है. मतलब आप चाहें तो इसके दिएगे cable को लगा करके आप इसको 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 इस्तमाल कर सकते हैं. या फिर इसमें दिएगे inbuilt rechargeable battery को चार्ज करने के बाद भी आप इसका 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 इसके साथ आपको एक convenient C type USB cable जो है वो मिलत जिसका इस्तमाल करके आप लिटरली इसको कहीं भी भी चार्ज कर सकते हैं. In fact, इसका बैटरी लाइफ में काफे अच्छा है, that is 1200 MAH, इसका मतलब आप इसको frequently use कर सकते हैं और इसको आपको बार-बार चार्ज करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी. So last में मैं आपको बोलना चाहूंगे कि अपने मिल को pump करने के लिए आप Love Lap Melody Wearable Electric Breast Pump पसंद आया होगा, और अगर आपको भी अपने beautiful breastfeeding journey के लिए खरीदना होगा, तो यह बहुत ही आसानी से Amazon, Flipkart and Love Lap के साइट पे अविलबल है, जिसका purchase link में आपको वीडियो के नीचे ही दे दूँगी, अब वहाँ पे click करके अपने लिए पे order कर सकते हैं. दोस्तों, अगर आपको कोई भी सवाल होगा, तो आप मुझे comment करके कभी भी पूछ सकते हैं, I will definitely get back to you. वीडियो पसंद आया होगा, इंफिमेटिव लगा होगा, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजेगा, आप सब्सक्राइब करते हैं, तो हमें मोटिवेशन मिलती है, आपके लिए बहुत अच्छे और बहुत प्यारे वीडियोस बनाने के लिए. तो इसे के साथ में आम रता आज को वीडियो खत्म करती हूँ और बहुत जल्दी आपको मिलती हूँ अपने अगले वीडियो में, तब तर के लिए ठेक क्यों और बाबाए.